दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel success mantra by DEEPAK RAI में। दोस्तों आज से दो महीने पहले, दो से ढाई महीने पहले पंचायती विभाग में करीब पैंतीस हजार भर्तियों के लिए देखिए कई लोगों ने वीडियो बनाया और आपको बताया कि BINA PET की ये भर्ती होगी और आपने भी बहुत सारे व्यूज़ देखे और उसको समझे। और इस भर्ती को लेकर देखिए मैंने एक अपना व्यू बताया था कि जो ये पैंतीस हज़ार भर्तियाँ की जाएंगी इसका क्या नेचर रहेगा, आउटसोर्सिंग रहेगा, परमानेंट रहेगा, किस तरीके से रहेगा, उन चीज़ों को लेकर देखिए मैंने ये वीडियो बनाया था। ठीक है, अगर आप देखेंगे हमारे चैनल पर तो ये वीडियो करीब दो महीना पहले मैंने बनाया था। ग्राम विकास विभाग BINA PET होंगी भर्ती, पैंतीस हज़ार पाँच सौ बम्पर भर्ती। तो उसी क्रम में देखिए BINA PET वाली भर्ती आ चुकी है, है ना। और जो चीज़ें मैंने इस वीडियो में बताया था वो चीज़ें हूबहू हो रही हैं। ठीक है, अब आज के माहौल में देखा जाए तो इस आप जो छात्र हैं बेरोजगारी के माहौल में अगर तैयारी कर रहे हैं आप, तो कहीं ना कहीं प्राइवेट जॉब भी आप कर रहे होंगे अपना खर्चा चलाने के लिए, पढ़ाई खर्चा चलाने के लिए, रूम रेंट देने के लिए। तो कोई भी भर्ती देखो, भर्ती की कोई यहाँ पर बुराई नहीं होने वाली है, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो अगर सरकार के पास इतनी मात्रा में अगर ये भर्तियाँ हैं तो इनको परमानेंट भर्तियाँ क्यों नहीं की जा रही हैं, क्यों ठेके पर रखा जा रहा है? ठेके पर रखने के बाद दो साल तीन साल बाद इनको निकाल दिया जाता है, ना फिर वो घर के होते हैं ना घाट के होते हैं, है ना, ये कहानी है। तो जब इतनी मात्रा में भर्तियां हैं तो एक जॉब की सुरक्षा भी देनी चाहिए। तो फिलहाल चलिए अपना व्यू बताइएगा, कोई भर्ती बुरी नहीं होती है, लेकिन ये है कि अगर आप इसमें आते हो तो इसके साथ साथ ये भी मान के आपको चलना पड़ेगा कि हम जितने साल का आपका कॉन्ट्रैक्ट होगा, जितने समय का आपका अनुबंध होगा, उतने साल तक आप काम करो, उसके बाद आपको कभी भी निकाला जा सकता है। तो उसके लिए आप अपना बैकअप बनाकर चलें इन सब इस प्रकार की भर्तियों में, और अपनी तैयारी करते रहें, पेपर देते रहें, परीक्षा देते रहें अच्छे के लिए। ठीक है, तो सबसे पहले तो यहाँ पर दोस्तों मैं बता दूं आपका ये आज के पेपर में है ना, ये विज्ञप्ति निकली है, इसका भी मैं शासनादेश भी दिखाऊंगा। आज के पेपर में देखिए पंचायती राज निदेशालय है ना, ये आपका है पंचायती विभाग UTTAR PRADESH, दिनांक पंद्रह तीन चौबीस। PANCHAYATIRAJ विभाग UTTAR PRADESH द्वारा राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान। देखो तरह तरह की सरकारी योजनाएं चलती हैं, जैसे मनरेगा हो गया है ना, स्वास्थ्य मिशन हो गया, उसके अंतर्गत क्या होता है, सरकार को भाई एम्प्लॉय भी चाहिए उस काम को करने के लिए। ठीक है, तो ये जो योजना है राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान योजना अंतर्गत आउटसोर्सिंग, मैंने कहा ना कि ये जो भर्तियां की जाती है कैसे की जाती हैं, आउटसोर्सिंग संविदा के माध्यम से किसी ना किसी एजेंसी के माध्यम से आपका चयन होगा। आउटसोर्सिंग के माध्यम से विकास खंड स्तर पर ब्लॉक लेवल मैंने बता दिया, जिस प्रकार से अगर आप देखोगे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं, चाहे आप देखोगे रोजगार सेवक हैं जो मनरेगा में काम करते हैं, या एपीओ जो ब्लॉक में होते हैं, है ना, एपीओ होते हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर होते हैं, तो ये संविदा पर ही रखे गए हैं, ठीक है। तो खंड परियोजना प्रबंधक के नए रिक्त पद हो तो इस पोस्ट का नाम देखिए, विकास खंड परियोजना प्रबंधक, है ना, परियोजना प्रबंधक, ठीक। ये नए रिक्त पदों हेतु आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, जिसका विवरण निम्नवत है। अब इस भर्ती के आवेदन करने के लिए आपकी उम्र 18 से 35 वर्ष, ठीक है, न्यूनतम 18 और मैक्सिमम आपका 35 वर्ष होना चाहिए। देखिए बड़ी बात यहाँ पर देखिए, 18 साल में क्या आप ग्रेजुएट हो हो जाते हैं? हो भी सकते हैं भाई, मेरे ख्याल से तो कोई ना कोई हो सकता है, त्रुटि हो सकती है, लेकिन अब इसका शासनादेश भी देखेंगे, 18 साल आपकी मिनिमम एज होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप ग्रेजुएशन कर लिए हैं, ठीक, उसके बाद आपके पास क्या होना चाहिए, अट्ठारह से पैंतीस है, स्नातक साठ परसेंट अंकों के साथ, ट्रिपल सी होना चाहिए, उच्च computer certificate, D C A, P G D C A, D C A, O level, A level, कुल आप 18 साल में करके बैठ चुके होना चाहिए, ठीक है। अब आप देखिए किस तरीके से इस भर्ती में यहाँ पर 18 साल में क्या वो D C A, P G D C, O level आप कर सकते हैं। चलिए छोड़िए, भर्ती आउटसोर्सिंग के माध्यम से है, इसमें किस प्रकार से भर्ती होती है अब कहना नहीं चाहूँगा, ठीक है, आप ही कमेंट करके बताना, ठीक। किसी मान्यता प्राप्त संस्था तकनीकी विषय में स्नातक जैसे बीसीए, बीएससी, ये टेक, एमसीए तो कंप्यूटर सर्टिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है। अगर आप ये हैं तो आपको कंप्यूटर सर्टिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर आप केवल स्नातक हैं तो आपके पास 60% अंक होने चाहिए, ठीक है। कितना बड़ा क्राइटेरिया है भाई, इतनी बड़ी नौकरी मिल रही है आप लोगों को, 60% अंक होना चाहिए तभी आप विकास खंड परियोजना प्रबंधक बन सकते हैं। आईएएस से भी बड़ी नौकरी यहाँ पर मान सकते हो, ठीक है, ये होना चाहिए। इसके लिए अंतिम तिथि देखिए उन्होंने क्या रखा है, 31 मार्च 2024 रखा है, ठीक है। आपको कहाँ पर जाना है, H T T P Sevayojan dot U P dot N I C dot in, जहाँ पर सर, सेवा योजन कार्यालय है। पहले लोग बेरोजगारी भत्ता मिलता था, रजिस्ट्रेशन कराते थे, है ना, वही वाली वेबसाइट पर आपको जाना है। 31 मार्च तक है, तो अगर आप में से कोई छात्र इच्छुक है, मिनिमम अट्ठा अठारह वर्ष है, मैक्सिमम एज पैंतीस वर्ष है। अब इसमें आरक्षण के बारे में नहीं लिखा गया है कि S C S T O B C के लिए आरक्षण क्या दिया जाएगा, ठीक है। तो आप इस इस रेंज में है, 210 बम्पर भर्तियां हैं, 210 भर्तियां हैं। आपको वेतन कितना मिलेगा ये जबरदस्त देखिए, आपको पंद्रह हज़ार एक रुपये वेतन मिलेगा। पंद्रह हज़ार एक रुपये वेतन के लिए इनको चाहिए ग्रेजुएशन में साठ percent, O level, B level, A level, P G D C A, ठीक है। चलिए इस तरीके से यहाँ पर ये भर्ती आई है। अब आपको इसमें कहाँ पर जाना है, सबसे पहले सेवा योजन देख लो भाई, सेवा योजन, ठीक है, ये सेवा योजन का है, ठीक है, रोजगार संगम यूपी विभाग है। अब आप यहाँ पर जब जाओगे तो यहाँ पर देखो लिखा है गवर्नमेंट जॉब, ठीक है। गवर्नमेंट जॉब पर आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है, खोजें, चलो यहाँ पर देखते हैं, ठीक।
तो समस्त भर्ती समूह है ना, यहाँ पर फिलहाल अभी ये अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। फिलहाल ये वेबसाइट है, है ना, आपकी वेबसाइट है, एक मिनट रुको, गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब, गवर्नमेंट जॉब, ठीक है, एक मिनट यहाँ पर आओगे, ठीक है, यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर देखो लिखा है आउटसोर्स नौकरियाँ, प्राइवेट नौकरियाँ, सरकारी नौकरियाँ, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिल रही है, रोजगार मेला की नौकरियाँ। तो आउटसोर्सिंग भर्ती है तो यहाँ पर आउटसोर्स में जाओगे, हालांकि अभी ने इनका यहाँ पर आउटसोर्स में अभी अपडेट नहीं आया है, आज का ही विज्ञापन है, तो फिलहाल वेट करिए, हो सकता है कल तक यहाँ पर ये आपको नंबर एक पर देखने को मिल जाए। और इकतीस तारीख क्या है, लास्ट डेट है, ठीक है। अब इसके संबंध में देखिए पंचायती राज विभाग, पंचायती राज विभाग UTTAR PRADESH की वेबसाइट है और इस वेबसाइट पर यहाँ पर देखिए साफ-साफ यहाँ पर ये शासनादेश ये आ चुका है, अधिक देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए आरजीएसए योजना अंतर्गत विकास खंड स्तर पर ब्लॉक परियोजना प्रबंधकों की भर्ती का विज्ञापन, ठीक है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। और अगर ये विज्ञापन चाहिए तो भाई मैं आपको अपने टेलीग्राम पर दे दूंगा, शेयर कर दूंगा, आप आ जाना टेलीग्राम पर, ठीक है। हालांकि मैंने इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है, ये देखिए, प्रेषक निदेशक पंचायती राज UTTAR PRADESH, ठीक है, Messrs world class services limited, गजब, वर्ल्ड क्लास सर्विसेज लिमिटेड ये कंपनी है, कंपनी का नाम ही वर्ल्ड क्लास है, नंबर एक की company, world class services limited, Vrindavan योजना near Telibagh Lucknow, Messrs Rajdeep enterprises, ठीक है। यहाँ पर क्या कहा गया है देखिए, राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियोजना के अंतर्गत आउटसोर्सिंग विकास खंड परियोजना के नए पदों पर चयन किए जाने के संबंध में कृपया उपयुक्त विषय के संबंध में निदेशालय की पत्र संख्या इतने इतने के तहत ये ग्रहण करने का कष्ट करें। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, है ना, शासनादेश के अंतर्गत 6 मार्च का ये था इनका संस्था का। यहाँ पर देखिए जो भर्ती करेगी Rajdeep enterprises world class services विकास खंड परियोजना प्रबंधक आपका नाम रहेगा, बहुत अच्छा नाम है। कुल पद यहाँ पर 100 इसके हैं, ये करेंगे मेसर्स राजदीप इंटरप्राइजेस 100 भर्ती करेंगे और वर्ल्ड क्लास सर्विसेज 110 करेंगे, यानी दोनों लोग मिलके करेंगे, आधा आधा कर लो भैया, ठीक है, 210 पद हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखोगे 18 से 35 वर्ष यहाँ पर भी लिखा हुआ है। अब मेरे यही नहीं समझ में आ रहा है कि 18 वर्ष का कोई बालक अगर आवेदन करता है तो उसको ग्रेजुएशन भी होना चाहिए, 60% अंकों के साथ होना चाहिए, कंप्यूटर में triple C, P G D C, O level वह किस वर्ष में आयु में करेगा। मिनिमम तो भाई 20 से 21 साल हो जाते हैं ग्रेजुएशन लगने में। फिलहाल खैर छोड़िए, ये शासनादेश है, इसमें जो, जो लिखा है मैं वही आपको बताऊंगा। राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान है, पंद्रह हजार एक रुपये आपको मिलेगा। कितना मिलेगा? पंद्रह हजार एक रुपये, ठीक है। अब आपको इस भर्ती के संदर्भ में क्या विचार है नीचे कमेंट करिए, क्योंकि बहुत हाइप क्रिएट किया गया था, बहुत से चैनलों ने वीडियो बनाई थी, पैंतीस हज़ार पाँच सौ BINA PET सीधी भर्ती, जबरदस्त तरीके से आपने उसको व्यू दिया। और मैंने उसके बाद एक वीडियो बनाया था कि ये भर्ती किस प्रकार से की जाती है, ठीक है। तो फिलहाल जो भी छात्र इस भर्ती के फॉर्म भरने के इच्छुक हैं, फॉर्म मेरे ख्याल से कल से लाइव हो जाएगा और सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दिया है। और कितने साल की संविदा होगी हालांकि यहाँ पर लिखा नहीं गया है, जब तक कंपनी की मर्जी होगी कंपनी आपको अगर आप काम अच्छे से करते हैं, इनके कहे अनुसार जो ये कहते हैं तो आप काम करते हो तो ठीक है, वरना वो आपको बाहर का रास्ता बिना कोई दिखाए नोटिस दिए, दिखा, हालांकि नोटिस का प्रावधान तो हो गया, ऐसा नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों ये थी 35,500 की भर्ती के क्रम में पहला विज्ञापन, ठीक है। अभी और आना बाकी है, ठीक है। <coughs> 210 माइनस कर दो तो 35,500 में 210 माइनस कर दो, इसके बाद और 35,000 समथिंग भर्ती आएगी इसी तरीके से, ठीक है। तो बिल्कुल <coughs> सॉरी, और तैयारी करते रहिए एक अपने जॉब सिक्योरिटी के लिए। हालांकि ये भर्तियाँ आती रहती हैं, शॉर्ट टर्म पर है, ठीक है। तो अगर आप क्राइटेरिया है तो अप्लाई करिए, लेकिन कहना यही है कि आप अपनी श्योरिटी के लिए आगे पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.